तो आपको क्या लग रहा है कि मतलब आने वाले टाइम पर आप एक मजबूती के साथ हुड्डा के खिलाफ होंगे या सैनी के साथ के खिलाफ होंगे या फिर साथ होंगे?
देखिए, लड़ाई तो हर पॉलिटिकल पार्टी अपने ओपोनेंट के खिलाफ करती है। सैनी या हुड्डा कोई मेरे रिश्तेदार तो नहीं, हम राजनीतिक विरोधी हैं और दोनों का विरोध लेकर ही हम जाएंगे। शायद वो तो भी हम दोनों का विरोध ले। ऐसी तो कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं होगी जो दो पार्टियां आपस में लड़ेगी।
सर, कहा गया कि रंजीत चौटाला बीजेपी चले गए, फिर उस अब बहुत नाखुश दिखाई दे रहे हैं, तो क्या वेलकम करने वाले हैं आप?
तो रंजीत सिंह जी तो कांग्रेस में थे, कांग्रेस से निर्दलीय लड़े, बीजेपी में गए, अब फिर कहीं और जाएंगे। इसका जवाब तो वो दे पाएंगे और उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी की जनता दे पाएगी कि जो इतने दल बदल लिए, आगे स्टेबिलिटी जनता को विश्वास कैसे दिलाएगी।
आप क्या वेलकम करेंगे उनका?
आएंगे तो जरूर, आप उनसे पूछ तो आओ कि अभी वो बीजेपी छोड़ने के मन में भी है।
एक और पार्टी है आम आदमी पार्टी, पिछली बार सबने देखा, इस बार क्या आम आदमी पार्टी के साथ कुछ गठजोड़ की संभावनाएं हैं आपकी?
देखिए, अभी वो इंडिया अलायंस का हिस्सा है, उनके साथ अलायंस की बात करना या इस पे चर्चा करना मुझे नहीं लगता उसका कोई औचित्य रहता है। अभी तो वो फैसला करे, वो आगे क्या करेगी।
आपको लगता है जैसे किरण चौधरी जी आई बीजेपी में, तो जाट वोटर्स जो हैं वो आपको छोड़ के या फिर बाकियों को छोड़कर अब बीजेपी की तरफ सीधा हार्डकोर तरीके से जाएगा?
कोई कास्ट मुझे नहीं लगता किसी एक व्यक्ति को देखते हुए वोट डालती है। आज के दिन तो शायद राज्यसभा में सुभाष बराला भी उनने भेजे हैं, वो भी जाट कम्युनिटी से आते हैं, किरण जी भी है। मैं ये मानता हूँ एक रोष फार्मर कम्युनिटी में, फार्मर कुम्हार भी हो सकता है, खाती भी हो सकता है, और बीजेपी के विरुद्ध उनका गुस्सा आगे भी आएगा।
नायब सैनी साहब का ट्वीट है, मैं पढ़ के जरूर सुना दूं कि हुड्डा और दुष्यंत दोनों आपस में अपने पेट के लिए लड़ रहे हैं, प्रदेश के लिए नहीं। इस पर आपकी बहुत ही सटीक प्रतिक्रिया आई, क्या प्रतिक्रिया है, क्या इसकी संभावनाएं आने वाले टाइम पर अलग होगी?
देखिए, सैनी सैनी साहब अभी चौहत्तर दिन के दूल्हे हैं, चौहत्तर दिन उनने मुख्यमंत्री का पद संभाला, उनके पास सात पॉजिटिव आउटकम भी नहीं है जो वो जनता को गिनवाए कि मैंने ये कर कर दिखाया। अधिकतम घोषणाएं हैं जो घोषणाएं हमने कैबिनेट में अप्रूवल दे दी थी, उसको सिर्फ नए लिफाफे में दिखाया है। वही ये कहना कि भाई दुष्यंत कर लेगा, हुड्डा कर लेगा, इसका मतलब तो घबराहट है हमसे। वो तो तैयार हो जाए। अभी करनाल की जनता ने, क्योंकि वो मुख्यमंत्री बन चुके थे और चार महीने का समय था, जिता दिया उपचुनाव में। अब लड़के तो दिखाए करनाल से। वो तो आज ऑन रिकॉर्ड कह देता उनके मन में ये है कि भाई मैं लाडवा चला जाऊं, मैं वापस नारायणगढ़ चला जाऊं। नारायणगढ़ में उनकी धर्मपत्नी जिला परिषद का चुनाव लड़ी थी, खुद के गांव में हार गई, खुद चुनाव हार गई।
अब पता चलेगा उनको कि मुख्यमंत्री रहते हुए चौहत्तर दिन में जो फेल हुए हैं, जनता उसका जवाब देगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आएंगे यहाँ पर और जाहिर सी बात है अपने विकास कार्य भी बताएंगे, और मनोहर लाल खट्टर हो या फिर नायब सैनी हो या बाकी तमाम नेता हैं, उन सबका भी यहाँ पे आना होगा। तो इसको आप कैसे देख रहे हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री का एक अलग ऑरा है।
पहले पहले भी हर चुनाव में वो आए हैं, ऐसा नहीं होता। वो तो अभी भिवानी महेंद्रगढ़ झज्जर शायद रैली करके गए थे, रोहतक हारे ही ना। प्रधानमंत्री अंबाला रैली करके गए थे, हारे ही ना। तो क्या प्रधानमंत्री आ जाएंगे तो हारी हुई सीट जीत जाओगे? जनता है, जनता बाहर के नेताओं को देख के विधानसभा के वोट नहीं देती, लोकल कैंडिडेचर को देख के वोट देती है। और लोकल कैंडिडेचर जो है वो तय करता है कि उस पार्टी का दम कितना है।
आपकी नाराजगी दिख रही है प्रधानमंत्री से क्या, क्योंकि आप उसी पार्टी के उप मुख्यमंत्री थे?
मेरी कोई नाराजगी नहीं ना, मैं उनकी पार्टी का हिस्सा कभी रहा हूँ। हम अलायंस में एनडीए में थे, हमारी सहमति नहीं बनी कई विषयों पर, अलग हो गए।
हर कोई जानना चाहता है क्या हुआ, क्यों आप अलग हो गए?
कि हमने उनसे एक ही चीज़ कही थी, इक्यावन सौ रुपये बुढ़ापा पेंशन कर दीजिए। सीट शेयरिंग पे सहमति नहीं बन रही थी, दोनों ने अलग चलने का रास्ता ले लिया। आज हमारे मुख्य घोषणा की हम पूरी तृप्ति ना कर पाए तो फिर हमें जनता को तो जवाब देना है।
तो अब आगे क्या होने वाला है? क्या इलेक्शन में जो भी रिजल्ट आता है उसके बाद आप फिर से एक बार संभावनाएं तलाशेंगे, क्योंकि बीजेपी, कांग्रेस या इंडिया अलायंस ये बड़ी पार्टी के तौर पर होगी आपके सामने?
देखो, ये तो समय बताएगा। पिछली बार नए नए थे, दस विधायक थे और हमारे संगठन को बने मात्र ग्यारह महीने हुए थे। हमने फैसला लिया। आज संगठन छः साल पुराना है, हमारी ताकत हमें पता है, और ज़्यादा मजबूती के साथ लड़ेंगे, नंबर्स भी बढ़ेंगे और मैं मानता हूँ हरियाणा प्रदेश की सरकार बनाएंगे।
तो मतलब बीजेपी और कांग्रेस दोनों की संभावनाएं खुली हुई हैं।
मैं तो आज किसी के कोई पीछे आके हमारे खड़ा होगा, जैसे हम खड़े हुए थे जूनियर पार्टनर बनकर, समय की परिभाषा है।
तो आप भी संपर्क में हैं, मतलब कांग्रेस और बीजेपी या फिर?
मुझे संपर्क करने की जरूरत ही नहीं। पिछली बार कौन सा मैं संपर्क में था, नंबर आए, स्टेबल गवर्नमेंट बनाने का मौका मिला, हमने बनाई। आज तो हमारा टारगेट है कि हम पहले से ज़्यादा नंबर लेकर आए, और पहले से ज़्यादा मेहनत करेंगे तो नंबर भी बिल्कुल आएंगे।
तो आप अपने आप को किंग मेकर की भूमिका में देख रहे हैं एक तरीके से?
Why not? अगर हम प्रदेश के अंदर सरकार को स्टेबिलिटी दे सकते हैं और खुद लीड कर सकते हैं तो क्यों नहीं। पहले तो मैं कहता था चाबी हम लगाएंगे, अब तो ताला भी हम खोलेंगे।
तो मतलब dushyant chautala किंग मेकर हरियाणा के साबित होने वाले हैं, ऐसा लग रहा है आपको?
बिल्कुल, और मेहनत करेंगे, पहले से ज़्यादा मेहनत कर कर मैदान में उतरेंगे।